रिलाइंस जियो ने देश में एक नया इतिहास रच दिया है अब तक प्रॉफिट और रिविन्यू के शेत्र में दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी जियो अब देश की पहली ऐसी कंपनी बन गई है जिसके सब्सक्राइबर्स की संख्या 40 करोड को पार कर गई है 12 अक्टूबर 2020 को ट्राइ ने जो रिपोर्ट जारी की उसके मुताबिक रिलाइंस जियो के यूजर की संख्या 40 करोड 8 लाग तक पहुँच गई है खास बात यह है कि सिर्फ जुलाई महिने में ही जियो ने 35 लाग से अधिक सब्सक्राइबर्स चोड़े जियो के बार देश की दूसरी बड़ी कंपनी एयर टेल है जो ग्रहकों के मामले में जियो से काफी पीछे है एयर टेल के ग्रहकों की संख्या 31 करोड से जादा है मुकेश अमबानी की रिलाइंस जियो कंपनी अपनी स्थापना के साथ ही नित नए रिकॉर्ड बना रही है कुछ ही सालों के भीतर जियो ना केवल देश की सबसे बड़ी टेलिकॉम कंपनी बन गई है बलकि प्रॉफिट और रिविन्यू के मामले में दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी बन गई है गौर तलब है कि अगस 2019 में ही 34 करोड सबस्क्राइबर्स के साथ रिलाइंस जियो देश की सबसे बड़ी और दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी कंपनी बन चुकी थी उस समय AGM की मिटिंग में वोकेश अंबानी ने जानकारी दी थी कि दुनिया की कोई ऐसी कंपनी नहीं जो प्रॉफिट और रिविन्यू के मामले में जियो को टक कर दे सके